Hello dear friends, welcome to the channel. तो जैसे कि आपको पता है, हम bachelors in pharmacy third year fifth semester में पढ़ाए जाने वाला subject pharmacognosy and phytochemistry unit second अभी कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। उसी सीरीज़ में जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो है liquorice, ठीक है। प्लेलिस्ट का लिंक जो है मैं हर बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। फर्स्ट यूनिट का भी, फिफ्थ यूनिट की भी जो भी वीडियोस आ रही हैं या फिर सिक्स सेकेंड यूनिट की जो भी वीडियोस मैं डाल रही हूँ, सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर की जा रही हैं और नोट्स पीडीएफ डाउनलोड करने का भी लिंक वहीं शेयर हो रहा है, ठीक है। तो आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं it is liquorice. देखिए liquorice को हिंदी में क्या कहते हैं, mulethi. आपने इसका नाम सुना होगा, जो अक्सर जब खांसी आती है तो लिया जाता है, क्योंकि ये इसका एक्सपेक्टोरेंट एक्शन भी होता है, तो खांसी वगैरह में अगर इसको लिया जाए तो आराम मिलता है खाने के बाद। इसको हिंदी में mulethi कहते हैं। खाने में हल्की सी मीठी भी होती है और थोड़ी सी कड़वी भी लगती है। एक्रिड टेस्ट इसका होता है, कसैला टाइप का, हल्का सा। तो liquorice, तो जैसे कि आपको पता है कोग्नोसी में सबसे पहले जो आपको देखना है वो ये है Synonyms. इसको और किन नामों से जाना जाता है, तो जैसे मैंने यहाँ बताया इसको Radix Glycyrrhizae के नाम से भी जाना जाता है और Sweet liquorice के नाम से भी जाना जाता है। स्वीट मीठा होता है ये, और हिंदी में आपको जैसे कि पता है mulethi इसको कहते हैं। तो अब इसका Biological Source कहाँ से मिलता है? Peeled unpeeled stolons and roots and stems of Glycyrrhiza glabra family Leguminosae, ठीक है, ये इसका Biological Source होता है। अब हम Geographical Source की बात करते हैं। तो स्टूडेंट Geographical Source मतलब ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो देखिए ये बहुत जगहों पे पाया जाता है। अपने India में तो सबसे पहले, फिर उसके बाद then China, Europe, Iraq, Japan, Spain, Turkey and US में भी ये पाया जाता है, ठीक है। फिर अब इसके कल्टीवेशन एंड कलेक्शन के बारे में बात करें तो देखिए इसको ऐसे सॉइल में इसको कल्टीवेट किया जाता है, बोया जाता है इसके सीड्स को, जो सॉइल जो है उस मॉइस्चर रिटेंशन सॉइल हो, वहाँ मॉइस्चर कंटेंट रहे। तो मॉइस्चर कंटेंट या मॉइस्चर रिटेंटिव सॉइल्स हो, वहाँ पे इसके हम सीड्स को सोन करते हैं। और इसके लिए जो हमें जो पीएच चाहिए वो कैसा होना चाहिए, एल्कलाइन होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, एल्कलाइन इन नेचर होना चाहिए, ठीक है। जनरली इसके सीड्स एंड जो roots होते हैं उसको क्या करते हैं, जो इसके सीड्स होते हैं, जो इसके बीज होते हैं, उसको भिगोने से पहले 24 घंटे के लिए हल्के से वार्म वाटर में 24 घंटे तक इसको भिगो के रखा जाता है, ठीक है। इसको 24 घंटे भिगो के रखने के बाद इसको क्या करते हैं, स्प्रिंग के सीज़न में इसको बोया जाता है, फिर उसके बाद इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। स्प्रिंग के सीज़न में इसको बो देने के बाद क्या करते हैं, इसको छोड़ देते हैं ठंड तक के लिए, विंटर तक के लिए, ताकि ये प्लांट जब थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा बड़ा हो जाए, हैंडल करने लायक हो जाता है, जब उठा पकड़ने लायक हो जाता है, तो एक एक सीडलिंग्स के अल, को अलग करके अलग अलग उसको बो दिया जाता है, लगा दिया जाता है, ठीक है। अलग अलग लगा देने के बाद क्या होता है कि फिर इसको छोड़ देते हैं, समर तक ये अपना उगते हैं, ठीक है, समर तक ये अपना होते रहते हैं। तो ये इसके लिए तीन सीजन्स आपने देखे। ऑटम सीजन में, इस स्प्रिंग सीजन में इसके सीड को बोया जाता है, फिर विंटर तक छोड़ देते हैं, थोड़े बड़े हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं थोड़ा हैंडल करने लायक, फिर एक एक सीडलिंग्स को अलग अलग बो दिया जाता है, फिर उसके बाद समर सीजन में ये पूरी तरह से उग जाते हैं। लेकिन देखिए क्या होता है ना कि इसका जो सीड्स का ये जो प्रोसेस है ये काफ़ी लंबा होता है और इतना अच्छा भी नहीं हो पाता, प्लांट अच्छा मतलब यील्ड अच्छी नहीं होती है। तो इसके लिए इसके सबसे ज़्यादा जो जो मेथड यूज़ किया जाता है, प्लांट के पार्ट्स को प्रोक्योर करके उसी को लगा दिया जाता है, ठीक है। प्लांट के पार्ट्स को प्रोक्योर करके मार्केट से उसी को लगाया जाता है। ये जो सीड वाली प्रोसेस है वो कम यूज़ की जाती है, ठीक। तो ये हो गया हमारा जो कल्टीवेशन कलेक्शन। अब हम इसके microscopy मोस्ट इंपॉर्टेंट, जैसे कि मैंने आपको हर बार कहा है, जिस जिस प्लांट्स में जिस जिस ड्रग में आपको microscopy बताई जा रही है, बोली जा रही है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है सेमेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है। तो देखिए यहाँ मैंने एक रफ डायग्राम आपको रफ व्यू दिया है, आपको आपको नोट्स में वेल एक्सप्लेन्ड डायग्राम, बहुत ही अच्छा सा डाइवर्सिफाइड डायग्राम वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक समझने के लिए देख लीजिए कि इसकी जो सबसे ऊपर की लेयर होती है, ट्यूबुलर लेयर होती है, कॉर्क उसको कहते हैं, tubular cells की तरह देखिए tubular cells यहाँ पर हैं, यहाँ पर ये होते हैं कॉर्क, ठीक है। फिर उसके बाद अगली जो लेयर आती है वो होती है phelloderm की। phelloderm में ही आपको calcium oxalate के क्रिस्टल्स भी मिलेंगे और starch grains भी मिलेंगे, ठीक है। phelloderm में आपको calcium oxalate के क्रिस्टल्स भी मिलेंगे और starch grains भी मिलेंगे। फिर आप आ जाइए यहाँ पे मेडुलरी रेज, ये देखिए वी शेप में आपको मैंने यहाँ बताने की कोशिश की है मेडुलरी रेज, ये देखिए, ठीक है, ये होती है मेडुलरी रेज, ठीक है। मेडुलरी रेज प्लांट के इनर पार्ट से आउटर की तरफ उभरी हुई होती हैं, ठीक है, ये होता है मेडुलरी रेज। फिर उसके बाद आप देखेंगे ये जो आपको ये क्लस्टर ब्लैक कलर से दिख रहा है, ये होते हैं phloem fibres, ठीक है। और एक चीज़, ये जो phelloderm होता है ये parenchymatous और collenchymatous दोनों तरह की टिश्यू से बना हुआ हो सकता है। कभी parenchymatous टिश्यू से भी बना हुआ हो सकता है और कहीं कहीं पे collenchymatous टिश्यू से भी बना हुआ हो सकता है, ठीक है। अब देखिए ये जो हो गया, फिर उसके बाद ये हो गया आपके phloem fibres, ठीक है। फिर phloem fibres के बाद आपको जो चीज़ देखनी है ये देखिए आप ये जो ये लाइन देख रहे हैं मेडुलरी रेस के ऊपर से ये जो मैंने रेड कलर की एक स्ट्रिप टाइप बना दी है, इसको हम कहते हैं कैम्बियम स्ट्रिप, ठीक है, कैम्बियम स्ट्रिप हम इसको कहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद कैम्बियम स्ट्रिप के ठीक नीचे आपको phloem parenchyma मिलेगा। क्या मिलेगा? Phloem parenchyma. और कैम्बियम स्ट्रिप के ऊपर आपको phloem fibres मिले थे, ठीक है। ये चीज़ आप थोड़ा दिमाग में रखिएगा। फिर उसके बाद आप नीचे आ जाइए थोड़ा सा, आप कैम्बियम स्ट्रिप के नीचे ये देखिए गोल गोल मैंने बना के रखा है, ये गोल गोल क्या है, ये वेसल्स हैं। ये देखिए यहाँ मैंने दिखाया है गोल गोल, ये क्या है, वेसल्स हैं। इन वेसल्स से ये देखिए गोल गोल सी ब्लैक कलर सी ये सेल्स कनेक्टेड है, इसको कहते हैं जाइलम पेरेन्काइमा। क्या कहते हैं इसको? जाइलम पेरेन्काइमा कहते हैं। फिर उसके बाद ये गोल गोल जो वेसल से कनेक्टेड सेल्स हैं ये जाइलम पेरेन्काइमा, और वेसल के ठीक ऊपर की जो सेल्स हैं उनको हम कहते हैं phloem parenchyma, ठीक है स्टूडेंट्स। ये देखिए मैंने यहाँ पे डायग्राम के थ्रू आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। फिर वेसल्स के बीच में देखिए क्लस्टर्स मिल रहे हैं, इसको हम कहते हैं जाइलम फाइबर्स। क्या कहते हैं इसको? जाइलम फाइबर्स कहते हैं, ठीक। फिर ठीक नीचे आ जाइए, ये जो ब्लैक कलर से राउंड राउंड सेल्स होती हैं इसको हम कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, इसको हम पिथ कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? पिथ कहते हैं। और ये जो पिथ होता है, मैं एक बात आपको बता देती हूँ, ये जो पिथ होता है वो राइजोम के केस में प्रेजेंट होता है। किस केस में? राइजोम्स के केस में प्रेजेंट होता है, लेकिन रूट के केस में एब्सेंट होती है, ठीक है। अगर राइजोम की बात करेंगे तो राइजोम के केस में ये जो पिथ हमने दिखाई है लास्ट में, ये पिथ राइजोम के केस में प्रेजेंट होगी, लेकिन रूट्स के केस में ये पिथ एब्सेंट हो जाएगी, ठीक है। ये आपका <coughs> सॉरी एक मैंने microscopy आपको बताने की कोशिश की स्टोलोन्स की, ठीक है। अब देखिए रूट्स आपके दिखते कैसे हैं, ठीक है, दिखते कैसे हैं एग्जैक्टली। तो जैसे कि आपको पता है कैसे होते हैं, लंबे लंबे होते हैं, सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं, ठीक है, बाहर से ग्रेइश ब्राउन कलर के होते हैं, ठीक है, टू dark brown, ठीक है, ग्रेइश ब्राउन से एकदम गाढ़े ब्राउन कलर के होते हैं। और ये टेस्ट इनका कैसा होता है, मीठा होता है ये स्वाद में, और हल्का सा very slightly acrid taste, aromatic taste, थोड़ा कसैला टाइप का बिटर टेस्ट ऐसा उसमें हल्का सा होता है। आपने mulethi खाई होगी। तो ये आपका मैंने व्यू आपको दिया Synonyms. आज के वीडियो में हमने देखा synonyms, biological source, geographical source, cultivation, collection, और हमने microscopy देखी और हमने रूट्स के characteristics को देखा। और इम्पॉर्टेंट चीज़ें हमने ये भी समझी कि, अ, calcium oxalate crystals कहाँ प्रेजेंट हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें, starch grains कहाँ प्रेजेंट हैं, ये सब कुछ आपने यहाँ पे देखा। कैम्बियम स्ट्रिप के बारे में देखा, पिथ किस में प्रेजेंट होती है, किस में नहीं प्रेजेंट होती है, ये आपने microscopy में देखा, ठीक। नोट्स डाउनलोडिंग की लिंक मैं पीडीएफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, आप एक बार वहाँ पर microscopy जो नोट्स में दी गई है उसको ध्यान से देखिएगा और लेक्चर ध्यान से सुन लीजिएगा, तो आपको microscopy क्लियर हो जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ नहीं क्लियर हो पाई है तो मैं आपको खुद से एफर्ट देने की बात कर रही हूँ, वीडियो सुनिएगा ध्यान से और उसको देखिएगा, ठीक। तो this is all about today's. Next lecture में हम इसी को आगे बढ़ाते हुए और चीज़ें देखेंगे, chemical test, constituents and uses भी देखेंगे इसके। और हाँ, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, हमारा यूट्यूब पे एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, आप एक बार प्लीज़ उस चैनल को भी विज़िट करें। वहाँ पे अगर वीडियोस आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, जो मैंने बताने की कोशिश की है, आप तक वैसा पहुँचा हो, तो अपने फ्रेंड्स से ये वीडियो शेयर कीजिए, नोट शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही वीडियो मैं डालूँ आप तक पहुँच जाए। Thank you very much.